अगर ऐसे पाँच सपने आते हैं तो भूल से भी दूसरों को ना बताए, वरना बड़ी मुसीबत में पड़ जाएँगे आप। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम बात करने वाले हैं आपसे पाँच ऐसे सपनों के बारे में जिनको आपने कभी न कभी जरूर देखा होगा और आपने इन सपनों को देखने के बाद शायद इनको और लोगों के साथ तो शेयर करने की गलती भी की होंगी। तो दोस्तों, आपको ये बता दें कि आपको ये पाँच सपने कभी भी किसी के भी साथ शेयर नहीं करने चाहिए। इन सपनों को अपने परिवार के लोगों के साथ भी शेयर ना करे तो अच्छा ही होगा, क्योंकि आज आपको पता लगेगा कि क्या हो सकता है ऐसे पाँच सपनों को दूसरे लोगों के साथ शेयर करने का परिणाम। तो आइए दोस्तों जानते हैं। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सके। साथ ही वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। सोते हुए सपना तो हर शख्स देखता है। सपने देखना एक सामान्य प्रक्रिया है जो हर किसी के साथ घटित होती है। कुछ सपने ऐसे होते हैं जो नींद खुलने के बाद हमें याद नहीं रहते, तो कुछ ऐसे सपने होते हैं जो उठने के बाद भी हमें बहुत अच्छी तरीके से याद होते हैं। आपने ये कई बार बहुत से लोगों के मुंह से सुना होगा या फिर खुद भी कहा होगा कि मालूम है आज मैंने ये सपना देखा। जी हाँ, अक्सर हम दूसरे लोगों के साथ अपने सपने शेयर करना नहीं भूलते, लेकिन यह बात बहुत ही कम लोगों को मालूम होती है कि कुछ सपने ऐसे भी होते हैं जिनका जिक्र हमें किसी से नहीं करना चाहिए। शास्त्रों की माने तो ऐसा करना गलत होता है। इससे उस सपने का भविष्य में मिलने वाला फल खत्म हो जाता है। तो दोस्तों जान लेते हैं ये पाँच सपने कौन-कौन से हैं। दोस्तों, इस तरह की सपनों में सबसे पहले बात आती है प्रकृति से संबंधित सपनों की। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने कोई ऐसा सपना देखा है जिसमें आप प्रकृति यानी कि नेचर के बिल्कुल करीब हो, सपने में समुद्र, पेड़ पौधे, पहाड़, नदी जैसी चीजें दिखे, तो आप इन चीजों को देखने का मतलब बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे। नहीं जानते तो आइए जानते हैं। बहुत जल्द आपके जीवन में बड़ी खुशखबरी आने वाली है।
जैसे प्रकृति के करीब जाकर हमारा मन प्रसन्न हो जाता है, ठीक वैसे ही ऐसे सपने का मतलब भी यही होता है। लेकिन अगर आप इन सपनों के बारे में किसी को बता देते हैं तो हो सकता है कि आप सपने के इस फल से वंचित रह जाए। अब दोस्तों, बात कर लेते हैं इसी कड़ी में दूसरे तरह के सपने के बारे में, जो है मौत से संबंधित। दोस्तों, अक्सर हमें ऐसे सपने भी आते हैं जिनमें हम खुद की या दूसरे किसी व्यक्ति की मौत देखते हैं। ऐसे सपने देखने के बाद कभी-कभी हम डर जाते हैं तो कभी हमारा मन विचलित हो जाता है। लेकिन आपको बता दें कि अगर आपको ऐसे सपने आए तो आपको घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि मौत के सपने आपके परेशानी को खत्म करने की ओर इशारा करते हैं। लेकिन अगर आप इस सपने का जिक्र किसी और से कर देते हैं तो सपने का होने वाला असर खत्म हो सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरे तरह के सपने के बारे में। तो दोस्तों, ये है सर्प दर्शन से संबंधित। अक्सर हम लोगों को सपने में सांप दिखाई देता है तो हम डर जाते हैं, परंतु यदि आपको सपने में सांप दिखाई पड़े तो आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि सपने में सांप देखना आने वाले समय में आपके व्यापार में होने वाले मुनाफे या कार्यों में सफलता की ओर संकेत करता है। यानी कि सपने में सांप देखने पर आपको धन लाभ की संभावना होती है। इसीलिए इस सपने के बारे में भी आपको किसी को नहीं बताना चाहिए, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार ऐसा करने से आपको इसका फल नहीं मिलता। अब बात करते हैं चौथे तरह के सपने के बारे में, जो आपको किसी को भी नहीं बताना है। वो है भगवान के दर्शन। अगर आपको सपने में किसी भी भगवान के किसी भी तरह से दर्शन हो जाए तो इसका मतलब है कि जल्द ही आपके जीवन में खुशियां आने वाली है। सपने में भगवान का दर्शन ही किसी बड़ी सफलता से है। इसीलिए आगे आने वाले समय में आपको भगवान के दर्शन से कोई ना कोई बड़ी खुशखबरी जरूर मिलेगी। इसीलिए इस सपने का जिक्र भी आपको किसी से नहीं करना चाहिए, वरना आपके बने बनाए काम बिगड़ सकते हैं। अब बात करते हैं आखिरी यानी पांचवें सपने के बारे में, जो है मछली देखने से संबंधित। दोस्तों, अगर आपने सोते वक्त सपने में किसी भी तरह की मछली को तैरते हुए देखा है या फिर खुद को या किसी और को मछली पकड़ते या खाते हुए देखा है तो ये काफी शुभ माना गया है।
क्योंकि सपने में मछली देखने का मतलब होता है अचानक से बड़ा धन लाभ होना। इस सपने का फल आपको आगे आने वाले एक महीने के अंदर ही मिल जाता है। इसीलिए इस सपने का जिक्र भी आपको किसी भी व्यक्ति से नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये हैं कुछ सपने जो आपको भूल से भी किसी को नहीं बताने चाहिए। अगर ये जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सकें। धन्यवाद।